अपने ड्रक्स के लट के कारण उसे कई बार जेल जाना पड़ा हाला तिये थे कि जेल में कैदी उसे इतना मारा करते थे कि दो से तीन दिन तक उसे टब में उठना पड़ा वो ड्रक्स के लट को छोड़ना चाहता था लेकिन बचपन से लगी इस आदत को वो इतनी आसानी से छोड़ नहीं पा रहा था बहुत कोशिस के बाद अपनी गर्फरेंड से साधी और ड्रक्स को छोड़ने का फैंसला किया और उस ड्रक्स को नाले में बहा दिया उसके बाद उसने अपने एक्टिंग केरियर पर फोकस करना शुरू किया फिर क्या था आईरन माइन शेरली खोम और एवेंजर्स जैसी टोप मूवी देकर हलिवुड के टोप एक्टर में शामिल हो गए जी हाँ मैं बात कर रही हूँ रोबर्ट डावनी जूनियर की जो आईरन माइन के नाम से भी जाने जाते हैं